Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 25 अगस्त से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि बीते दिनों निम्न में से किसे देश का नया शिक्षा मंत्री चुना गया था? यहाँ आपका सही आंसर था धर्मेंद्र प्रधान जो है अभी यहाँ पर देखिएगा देश के नए शिक्षा मंत्री चुने गए थे। आंसर होगा सी वाला आपका। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। देखिए, पहला अपडेट आपके सामने है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा एक नया भू स्थानिक योजना पोर्टल युक्त धारा लॉन्च किया गया है? तो ये एक नया भू स्थानिक योजना पोर्टल जिसका नाम रखा गया है युक्त धारा, और ये लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा? ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा इस युक्त धारा को लॉन्च किया गया है। थोड़ा डिटेल्स में बात करें तो देखिएगा, जो युक्त धारा पोर्टल है ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जो इसरो है और जो ग्रामीण विकास मंत्रालय है, इन दोनों ने मिलकर इसको तैयार किया है, इसरो और ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। ठीक है, ये जो पोर्टल है ये ग्रामीण विकास से जुड़े कई कार्यों को पूरा करने में मदद करेगा। साथ ही खेती बाड़ी को से लेकर कृषि विकास में भी जो है अपनी भूमिका निभाएगा। इसके अलावा देखिएगा, मनरेगा की जो संपत्तियां हैं उनको सुविधाजनक बनाने के लिए भी जो है इसका उपयोग किया जा सकेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इन्हीं कार्यों के लिए इस या युक्त धारा नामक पोर्टल को लॉन्च किया गया है। ठीक है, <clears throat> फिर देखिए अगला अपडेट अपना, हाल ही में भारतीय नौसेना ने पश्चिमी फिलीपींस सागर में किसके साथ एक समुद्रिक साझेदारी युद्धाभ्यास आयोजित किया है? तो ये किया है जो फिलीपींस की नौसेना है इसी के साथ हाल ही ये फिलिप जो पश्चिमी फिलीपींस सागर है यहाँ पर भारतीय नौसेना ने एक सामुद्रिक साझेदारी युद्धाभ्यास का आयोजन किया है। किसके साथ? फिलीपींस की नौसेना के साथ में। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, हाल ही में खबरों में रहा 2016 AJ 193 क्या है? ये ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, ये एक क्षुद्र ग्रह है। देखिए यहाँ पर 2016 AJ एक सौ तिरानवे, इस तरीके से इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। ये एक क्षुद्र ग्रह है जो हाल ही में खबरों में रहा है। क्यों रहा है खबरों में? हाल ही में देखिएगा भारतीय समय के अनुसार करीब रात आठ बजकर चालीस मिनट पर चौरानवे हज़ार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से एक पॉइंट चार किलोमीटर व्यास का ये क्षुद्र ग्रह 2016 A J one nine three पृथ्वी के करीब चौंतीस लाख सत्ताईस हज़ार किलोमीटर के पास से जो है गुजरा था। तो अभी ये पृथ्वी के काफ़ी नज़दीक से गुजरा है। वैसे तो ये जो आंकड़ा है जो मैंने बताया किलोमीटर में, ये हमें काफ़ी दूर लगता है, लेकिन एक अगर हम ओवरऑल डिस्टेंस देखते हैं पृथ्वी की और जो यहाँ पर जो हमारा सन है वहाँ की, तो ये काफ़ी पास में से गुजरा है, ठीक है, हमारी पृथ्वी के, इसलिए ये अभी चर्चा में है। इसकी अगर मैं लेंथ की जैसे कि बात करता हूँ, जिसका मतलब कि जो व्यास है मैंने बताया है कि एक पॉइंट चौरानवे किलोमीटर व्यास लगभग इसका जो मतलब कि हाल जो मतलब कि बड़ा है, ये कितना बड़ा हो सकता है, एक जो बुर्ज खलीफा का आपने नाम सुना होगा, लगभग उसके इतना ये बड़ा है, ठीक है, तो इसलिए अभी चर्चा में रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, फिर देखिए अपना अगला अपडेट है, किसके द्वारा लिखित mission domination an unfinished quest नामक नई पुस्तक हाल ही में प्रकाशित की गई है। इस पुस्तक के लेखक है बोरिया मजूमदार और इसका जो सहलेखन किया है कुशान सरकार ने किया है। तो ध्यान रखिएगा दोनों नाम आपको उपरोक्त दोनों यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। बोरिया मजूमदार और कुशान सरकार दोनों ने मिलकर इस mission domination an unfinished quest नामक जो पुस्तक है इसको लिखा है, जिसको हाल ही में प्रकाशित किया गया है। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा जो, और देखिएगा इस पुस्तक की थोड़ा सा इसके बारे में जान लीजिएगा। ये जो पुस्तक है ये Simon and Schuster publisher India private limited द्वारा पब्लिश की गई है। पुस्तक की अगर बात करते हैं तो इस पुस्तक में कई भारतीय क्रिकेटरों की जीवनी घटनाएं जैसे ऋषभ पंत, रोहित शर्मा, शुभमन गिल और यहाँ जो आर अश्विन, चेतेश्वर पुजारा, इनकी लघु कहानियाँ जो है इस पुस्तक में लिखी गई है या दर्शाई गई है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा एक और पुस्तक जो अभी प्रकाशित हुई है, बैटल फील्ड इसका नाम है। ये जो बैटल फील्ड पुस्तक है ये किसने लिखी है? ये लिखी है विश्राम बेडेकर ने। किसने? विश्राम बेडेकर ने इस बैटल फील्ड पुस्तक को लिखा है। और यहाँ पर इसका आप कवर पृष्ठ देख सकते हैं। ये जो पुस्तक है एक भारतीय पुरुष और एक जर्मन यहूदी महिला के बीच जहाज पर सवार रोमांस की कहानी है। दोनों द्वितीय विश्व युद्ध से पहले यूरोप में भाग गए थे, उस कहानी को इसमें दर्शाया है इन्होंने, ठीक है, बैटल फील्ड में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा एक और पुस्तक है address book, a publishing memoir in the time of Covid के लेखक कौन है, जिसका हाल ही में प्रकाशन किया गया है। इसको लिखा है रितु मेनन ने। किसने? रितु मेनन ने लिखा है एड्रेस बुक, ये publishing memoir in the time of Covid. ध्यान रखिएगा।
तो यहाँ पर दो तीन बुक के जो नाम है हमने देखे हैं और उसके लेखक है, इनको ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, हाल ही में भारतीय नौसेना और किसके बीच में संयुक्त नौसैन्य अभ्यास जायर अल बहर का दूसरा संस्करण फारस की खाड़ी में आयोजित किया गया है। ये किया गया है भारतीय नौसेना और कतर एमिरी नेवल फोर्स, इन दोनों के बीच में हाल ही में इस जायर अल बहर का जो दूसरा एडिशन है ये आयोजित किया गया है। और ये कहाँ पर किया गया है? जो फारस की खाड़ी है वहीं पर इसका आयोजित किया गया है, आयोजन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट, तेईस से और 27 अगस्त के मध्य को किस रूप में मनाया जा रहा है? तो आपका सही आंसर होगा विश्व जल सप्ताह के रूप में। ध्यान रखिएगा, हाल ही जो है ये तेईस से और 27 अगस्त के बीच का जो समय है, इसको जो सप्ताह है, इसको विश्व जल सप्ताह के रूप में मनाया जा रहा है। अभी रिसेंटली मैंने पिछले वीडियो में बताया था संस्कृत सप्ताह भी मनाया गया था इसी महीने, आपको ध्यान होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, वायु प्रदूषण को कम करने के मकसद से देश का पहला स्मॉग टावर निम्न में से किस शहर में लगाया गया है? ये लगाया गया है दिल्ली के अंदर। देखिए यहाँ पर जो नई दिल्ली में कनाट पैलेस है, कहाँ पर? कनाट पैलेस में, यहाँ पर ही ये देश का पहला स्मोक टावर जो है इसकी शुरुआत की गई है। अमेरिकी तकनीक से बने इस स्मोक टावर की खासियत क्या है, ये क्या काम करेगा? ये हवा में जो मौजूद प्रदूषण है, जो पोल्यूशन है, उसको यहाँ फिल्टर करेगा और प्योर हवा निकालेगा, यही इसका कार्य होगा है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, अभी केजरीवाल ने इसका उद्घाटन किया है और दिल्ली के कनाट पैलेस में ये देश का पहला स्मोक टावर लगाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, भारत के अमित खत्री ने केन्या की राजधानी नैरोबी में अंडर 20 वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप में 10,000 मीटर पैदल चाल में कौन सा पदक जीत लिया है या हासिल किया है? तो सही आंसर होगा आपका रजत पदक। ध्यान रखिएगा, भारत के जो अमित खत्री है, इन्होंने ही यहाँ पर जो एथलेटिक्स चैंपियनशिप है अंडर 20 वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप, इसमें 10,000 मीटर पैदल चाल में ये रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट, हथकरघा का उत्पादन तीन साल में दोगुना करने और निर्यात को चौगुना करने के लिए किस समिति का गठन किया गया है? तो हाल ही में देखिएगा, हथकरघा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए, उसके उत्पादन को तीन साल में दोगुना करने के लिए और निर्यात को चौगुना करने के मकसद से श्री सुनील सेठी समिति जो है गठित की गई है। इतना आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट अपडेट, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में एसिटाबुलरिया जल कन्याकाई नामक समुद्री हरित शैवाल की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। तो ये खोजी गई है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। हाल ही पंजाब के जो साइंटिस्ट हैं, ठीक है, जैव वैज्ञानिक हैं, उन्होंने यहाँ पर ये एसिटाबुलरिया जल कन्याकाई नामक एक नई जो है हरी शैवाल की जो प्रजाति है वो उसकी खोज की है। ये आपको ध्यान में रखना है। कहाँ पर की है? अंडमान निकोबार द्वीप में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे पंच जो पंजशीर घाटी है हाल ही खबरों में रही है, कहाँ स्थित है? आपका सही आंसर होगा अफगानिस्तान। पंजशीर घाटी देखिए यहाँ पर अभी न्यूज़ में, टीवी में जितने भी आप देख रहे होंगे इसका बहुत जिक्र हो रहा है पंजशीर घाटी का। ये अफगानिस्तान में है, ठीक है। देखिए अभी आपको पता होगा तालिबानी जो हैं उन्होंने अफगानिस्तान पर कब्जा कर रखा है, लेकिन इसी दौरान यहाँ पर जो पंजशीर जो घाटी है ये अभी इसमें न्यूज़ में आ रही है, क्योंकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो तालिबानी है वो इस जगह पर कब्जा करने में असमर्थ है। ये जो पंजशीर पंजशीर है ये काबुल से लगभग 125 किलोमीटर दूरी पर स्थित है और यहाँ पर इसका नाम पंच शेर या पांच शेरों से मिलकर बना है। देखिए 20 साल पहले भी जो है तालिबानी ने जो है आज जब अफगानिस्तान पर कब्जा किया था तो इस जगह पर वो कब्जा करने में असक्षम रहे थे और इसी वजह से ये इस बार भी इनको लगता है अफ़गानिस्तानियों को कि इस पर ये कब्जा नहीं कर पाएंगे। और यहीं पर जो अफ़गानिस्तानी जो नेता हैं, जैसे कि जो उपराष्ट्रपति है अमर शाह, वो यहाँ पर पनाह ले रखे हैं और जो यहाँ के जो मतलब कि लोग हैं वो यहाँ पर अपनी रणनीति बना रहे हैं। ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए ये जो पंजशीर है ये अभी खबरों में है। नेक्स्ट यहाँ पे जो आज की क्विज है इसका आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन है कि हरि बाबू कंभमपति निम्न में से किस राज्य के गवर्नर हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है। जो भी करेक्ट आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।